प्रेंड्स गुड मोर्निंग आपका स्वागत है लविंग गार्डन पर तो देखें आप मेरे सामने इतना सुन्दर सा प्लांट देख रहे हैं ओर्नामेंटल कैबेज बोलते हैं इसे इस प्लांट को वैसे कई सारे नामों से जाना जाता है और इसे ब्रासिका वाले रेसिया के नाम से भी जाना जाता है लेकिन कोमन सा जो नेम होता है इसका केल होता है वो नर्सरी में आसानी से बोल सकते हैं इसलिए इसे केल बोलते हैं तो इस प्लांट के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको इसकी कैसे केयर करनी चाहिए और कैसे आपको इसे fertilizer और कैसे किस जगह पर रखना चाहिए पूरी information इस वीडियो में आपको मिलेगी इसलिए friends वीडियो को आप पूरा जरूर देखे तो चली शुरू करने से पहले अगर आपने channel को भी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीची और वीडियो पसंद आई तो एक like भी जरूर कर देना तो friends चलीए हम सुरू करते हैं kale plant के बारे में तो kale जो plant होता है ये जैसे हमारी पत्ता गोबी होती है उसी की ही variety का एक plant है वैसे तो इसकी पत्तिया जो है सलाद में खाई भी जा सकती है लेकिन पत्ता गोबी इन plant को हम इसलिए नहीं खा सकते हैं क्योंकि हम इसे decorate के लिए रखते हैं और इनमें हम chemical यूज़ करते हैं तो इसलिए खाने में हमें इने कम ही यूज़ करना चाहिए लेकिन कई जगा पर इसे सलाद के रूप में खाया जाता है क्योंकि जैसे पत्ता गोबी होती है सेम वही ये भी हमारा इसी तरीके का plant होता है तो देखे इसके सुन्दरता जो होती है सिर्फ इसके color होते हैं इसके बहुत सारे color आपको नरसरी में देखने को मिल जाएंगे काफी different different इसके color होते हैं मेरे पास भी ये color है जाय से purple color है जैसे ही ये नई leaves आती है ये नया flowers जैसे बनता है तो ये color इसका नया color होता है इस الف liff's में जैसे इसने orchids होती होती है लेकिन जैसे पुरानी leaves होती चली जाती है ऐसे ही इसकी leaves ग्रीन होती चली जाती है तो ये देखे जैसे पुरानी हो गई है तो ये ग्रीन होती जा रही है बहुत सुंदर प्लांट लगता है इसकी सुंदरता सिर्फ इसकी लीव से ही होती है तो इस प्लांट को लगाने से कैसी जगा पर आप इसे लगा सकते हैं आप इस प्लांट को ऐसी जगा पर लगाईए जहां पर इसे अच्छी दो से तीन गंटे की सनलाइट मिल जाए इससे ज्यादा वैस्त सर्दियों में ज्यादा धूप निकलती भी नहीं है हमारे या भी कई दिन में आज हलकी धूप निकली है ज्यादा धूप नहीं निकलती ह क्योंकि उससे ज्यादा धूप में रखने से क्या हो गया कि इनकी पत्तियों का कलर होता है तो बहुत सुंदर कलर इनका च्छाया में ही दिखता है और फिर यह जल्दी से फेड़ हो जाता है ज्यादा तेज धूप से तो फ्रेंट्स अभी बात करते हैं इसकी पानी की तो पानी आपको इसमें कैसे डालना है तो जैसे ही बाकी की प्लांट में इस्प्रे करके पानी डाल देते हैं इस प्लांट में आपको पानी इस्प्रे करके बिल्कुल भी नहीं डालना होता है क्योंकि इसमें देखे जगह कम होती है यहाँ पर देखे तो इनकी leaves के बीच में gap नहीं होता है बहुत कम जगह इनमें होती है space बिल्कुल भी नहीं है तो अगर इनमें बीच में पानी रुक जाएगा तो इसमें बीच में fungus लग जाएगी इसलिए आपको इसमें स्प्रे करके पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और एक बार अगर आपके प्लांट में fungus लग जाती है तो फिर उसे बचाना मुस्कीली होता है इसलिए आप इसमें सिर्फ नीचे की साइड ही पानी डाले और नीचे की ड्राय हो चुकी है इसकी सोईल देखे आप और अभी भी मैं इसमें पानी नहीं डालूगी जादा पानी की इसमें ज explanation नहीं पड़ती है बनी बार दो इसलिए अभी मैं इसमें पानी नहीं in कि इसकी बात कर लेते हैंalal आपको इसकी कैसे तयार करनी है तो soil में आप इसकी एक हिस्सा sand ले सकते हैं और एक हिस्सा soil और एक हिस्सा vermicompost गोबर की खाद भी आप इसमें add कर सकते हैं तो ऐसे ही जैसे आप अपने plant को लगाएंगे तो आपको उसमें क्या करना है थोड़ा नीम खली या फिर fungicide powder भी आप उसमें डाल सकते हैं उससे क्या होगा आपके plant में fungus नहीं लगेगी तो वैसे इस plant पे जल्दी से pest वगएरा कोई mealywax वगएरा लगता नहीं है लेकिन एक black सा कीड़ा होता है बिल्कुल छोटा-छोटा कीड़ा होता है black सा वो मैंने इस plant पर देखा है कई बार उससे क्या करना है इसे बचाने के लिए उससे अगर आप कोई pesticide वगएरा इस प्रे करना चाते हैं chemical तो वो भी आप कर सकते हैं लेकिन अगर आप अपने plant को खाने की सलाद के लिए सोच रहे हैं ऐसे leaves को सलाद के लिए काटने का सोच रहे हो तो उसके लिए आपको chemical उसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है उसमें सिर्फ हमें क्या करना है जैसे हम बाकी के plants पे नीम ओईल का पंदरा से बीस दिन में एक बार इस्प्रे करते हैं वो ही इस्प्रे आपको इस plant पर भी कर देना है उससे क्या होगा जो इस पर एक black सा कीड़ा होता है वो बिल्कुल भी नहीं लगेगा और आपका plant बहुत अच्छा healthy रहेगा तो नीम ओईल कैसे तयार करते हैं उसे अच्छे से हिला कर बिल्कुल अच्छे से आपका एक अच्छा liquid इस्प्रे करने वाला बन जाएगा और उसे आप अपने plant पर इस्प्रे कर दीजे उससे आपके plant पर कोई कीड़ा वगारा कुछ भी नहीं लगेगा नीम ओईल और नीम खली हमारे plant के लिए बहुत अच्छे होते हैं फंगस से पैस्ट से और कीड़े वगारे से बचाने के लिए तो फ्रैंस अभी बात करते हैं आपको इसमें fertilizer कैसे करना है तो देखी खाद इसमें कौन सा चाहिएगा इसमें कोई फूल तो ये हम देगा नहीं तो इस पर फूल तो plant पर आएंगे नहीं तो उसके लिए आपको इसमें phosphorus कम चाहिएगी तो phosphorus वाली खाद इसमें हमें कम डालनी है इसमें potassium और nitrogen वाली खाद चाहिए होगी तो bone meal भी इसमें बिलकुल नहीं डालना है bone meal जो खाद होती है वो भी हमें इसमें नहीं डालनी है इसलिए आप इसमें nitrogen जैसे की हो गया मान लिया हमारा बर्मी compost है तो पंदा दिन में उसे पानी में घोल के वो भी आप इसमें डाल दीजी गोबर की खाद है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं और NPK 90-90-90 वो भी पानी में खोल के हम इसमें डाल सकते हैं तो ये खाद होते हैं हमारे nitrogen अगर phosphorus वाली खाद हो गई फूलो वाले plant के लिए फूलो के जो प्लांट होते हैं उनमें phosphorus वाली खाद जादा चाहिए होती है जैसे ये mustard cake हो गया ये सरसोखली वाला जो खाद होते हैं ये सब phosphorus में चले जाते हैं डीएपी एनपी के इस plant में वो वाली खाद हमें नहीं चाहिएगी क्योंकि वैसे तो इसमें खाद कम ही डालनी होती है ये plant ऐसे भी बहुत अच्छे से ग्रो होता रहता है तो इसके color भी बहुत सारे मिल जाते हैं friends अभी देखे मुझे लगता है मैंने इसके बारे में आपको पूरी information दे दी है I hope आपको वीडियो अच्छी लगे और अच्छी लगे तो please share जरूर करें वीडियो को and thank you so much आप से फिर मुलाकात होगी next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई